ओके शांजी बनाए रखे सुकून बनाए रखे लो रास्ता छोड़ देवर बैड़ से आप लोग अपर जी नजवान कमेटी चड़ाउटर रूपनगर की जाने भी एक बार फिर से तमाम महमानों के इस्तक्बाल करता हूँ और हमारे बीच में जनाब सुरेंदर जी काठात क आरगो एहमद नगर विशिश्ट अतिती के तोर पर हमारे बीच में है उनका भी भाई खास तोर से इस्तक्बाल करता हूँ शादद भाई मैं कह रहा है कंडेंसर वदल दीजिए अगर दिकतर कर रहा है हालो आजी तरुन जी तरुन पंदे जी और उनकी पूरी टीम का इस् प्रविटी के सदर मोहतरम बंदू साहब आमारे बीच में है हाकीम कुरेशी साहब बहुत जल्द मिर्जा अली बाबा की वारगाह में भी गुले-गुलजार होने वाली और साने वाला है फरवरी में है एड़ आप पता देंगे तो बाद अनौन्स करेंगे अब अलीजे सि करनत के शेहजादे है अनीज राइस साब्दू आलो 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 आध Прिष्ञओ अनौन याव आज है याव यह एड़ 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 बहुत शुक्रिया मेहंदर चौहन साथ बर्सर फंश हमारवेज में काफी समय आपने दिया है यापिल में कराकारों के कदर्दानी की शुक्रिया शकील भाई का इस्तक्बाल भी कर रहे हैं हमारे लाल महमद जी के निर्देशा नुसाथ दर्गा कमेटी की और से जे मौजी सामेइन एक्राम जी गुजराद शकील भाई पूरी रात पूरी रात से जो बहुन है उसको मद नजर रखकर तीन बजे का समय है राजु साइक एक गजल मैं पढ़ दूँ उसके बाद जो आपका महौल है और यकीन कीजिए ये मेरी रोजी मेरे सामने है मुझे बरसो हो गए मुकाबला किये हैं मेरे गुरू जी ने मना किया था लेकिन आपका जो हुकम है वो चंद शेरों में मैं जरूर सुनाओंगा इंशाला अभी जो घजल में पेश कर रहा हूँ हाँ ये वो घजल है जिसे जिसके जरीए ल्ला तबारको ताला ने काफी शोरत ने अता फरमाई है उटके बैठो जो जरा सो रहे हैं वो जरा जोश में आ जाए बैए पीछे वाले भी एक दूसरे को उठाएं और इस घजल का आनन इस घजल का मज़ा लें इंशाला उम्मीद करता हूँ सेसा थोड़े इफेक्ट डाउन कर दीजिए क्यों शेर समझ में नहीं आते हैं फिर हलो पहले सही था हलो हलो थोड़ा और डाउन कर दीजिए हलो उम्मीद करता हूँ बस यहीं रखिएगा कि इंशाला एक अक शेर राजुसा एक अक शेर जिंदगी से रिलेटिड है और मुझे यकीन है कि इतने बैठे हैं सब बड़ा मज़ा लेंगे बड़ा लेंगे बड़ा परिस दिल में बड़ा बड़ा कि आण युख वहांग वहां नहीं आणा इस्पी कंद esa मध्दम कर ऊऊब को सा.. इस एक सब्सक्रीजेश इस सा..